हाई एवरिवन आज हम ग्राफ की मदद से डिजाइन को बड़ा करना यानि जूम करना सीखेंगे तो चलिए ग्राफ बनाते हैं यानि चेक्स तो सबसे पहले हम एक स्ट्रेट लाइन कीच लेंगे उसके बाद हम ट्रेसिंग पेपर को फोल्ड करेंगे नीचे वाली लाइन को उपर वाली लाइन पर प्रॉपर बिठा लेंगे उसके बाद स्केल से इसे तोड़ लेंगे फिर यहाँ पर डार करके निशान लगा लेंगे फिर इसे इसकेल से डार्क कर लेंगे हम इस बर्ड को एक फ्रेम में यानि चैक्स वाले फ्रेम में तो चलिए ग्राफ बनाते हैं यानि चैक्स तो सबसे पहले हम एक स्ट्रेट लाइन कीच लेंगे उसके बाद हम ट्रेसिंग पेपर को फोल्ड करेंगे नीचे वाली लाइन को उपर वाली लाइन पर प्रोपर बिठा लेंगे उसके बाद स्केल से इसे तोड लेंगे फिर यहाँ पर डार करके निशान लगा लेंगे फिर इसे इस स्केल से डार कर लेंगे हम इस बर्ड को एक फ्रेम में यानि चैक्स वाले फ्रेम में फिट कर देंगे अब हम इसे स्केल से तोड कर एक बॉक्स बना लेंगे यह हमारी बॉक्स की तीन लाइने कम्प्लीट हो गई है अब हम फॉर्ट लाइन को इस लाइन को नीचे वाली को हमेशा उपर वाली लाइन को नीचे वाली लाइन पर ही बिटाएं जिससे के हमारा सीधा चैक्स बनी और अब यह हमारा बॉक्स रेडी हो चुका है अब हम इसको सैंटर से फॉल्ड करेंगे यानि के दो भाग में हमारा यह बॉक्स हो चुका है हमने इसको दो भाग में डिवाइट कर लिया है अब हम इसे इसकेल से डार्प कर लेंगे अब हम इसका एक और फॉल्ड करेंगे यानि एक और भाग कर लेंगे और इसे इसकेल की मतलब से तोड़ लेंगे फिर इसको इसकेल की मतलब से डार्प कर लेंगे यह हमारी लैंथ वाली लाइन कंप्लेट हो गई अब हम इसको बीच से फॉल्ड करके लास्ट लाइन को भी कंप्लीट कर लेंगे अब हम इसके गैप को मेजर करेंगे इन्च टेप से अब हम इस चेक को मेजर करेंगे यह कितना साइस आया है इसका पर मुझे बहतरीन तरीका लगता है इसको एक पेपर पर निशान लगा लेंगे हम इससे बिलकुल भी कंफ्यूजन नहीं होती तो चलिए अब इसे हम लगा लेते हैं और यह नेक्स्ट और यह नेक्स्ट और यह नेक्स्ट इसके बाद से इंटर से फॉल्ट कर लेंगे और इसके पीछे की साइड से जो निशान लगाएती हमने उनके उपर दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे मैं आपको जूम करके दिखाया है यह देखिए अब इसकेल की मतदर से इन लाइनों को मिलाकर लाइन खेच लेंगे और यह नेक्स्ट साइड लाइने इसी तरीके से खेच रहेंगे और यह हमारा चैक देखिए बनके तयार है प्रॉपर एक्टम इक्वल बॉक्स बने हैं हमारे अब यह हमारा चैक से रेडी है अब हम इसके इंदर जहां जहां हमें काम करना है वह पर हम नंबर डाल देते हैं इसी तरीके से हर बोक्स के अंदर हम नंबर डाल लेंगे जहां जहां हमें काम करना है हमने उस बोक्स में नंबर डाल लें ताकि हमें कन्फ्यूजन ना हो अब हम इसके मेजर करते हैं हम इसको दो गुना बनाने जा रहे हैं यानि 200 परसेंट यह लेजिए इसका साइज निकल के आ गया है अब हम इस साइज का चैक बनाएंगे यह डबल हो जाएगी यह बर्ड अब डबल हो जाएगी इस हमारे दूसरे ग्राफ की मदद से तो हम एक सीधी लाइन खीच लेंगे यह पेपर काटने के बार इसको फोल्ड करने का तरीका यह है सेंटर से दबाके और यह है। इसको काटने के तरीका नौक से हम इसे काटेंगे यह जब भी आप पेपर काटें तो इसी तरीके से काटें इसकेल की नौक से दीरे दीरे काटें इसको नहीं तो यह बीच में से फट जाएगा अब हमने सीधी लाइन ले लिए इस लाइन पर हम पलट के लाइन के पर लाइन रखके अब हम इसकेल से इसको तोड़ लेंगे जिस तरीके से हमने पहले बॉक्स मनाया था वैसे ही हम यह बॉक्स मना लेंगे क्योंकि यह डबल है तो यह बड़ा चेक्स होगा इसके बाद अब हम चेक्स को गिन लेंगे वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स अब हम सिक्स चेक्स इसके अंदर बना लेंगे लंबाई में और चोड़ाई में हमारे हो जाएंगे फोर चेक्स यानि फोर लाइन इसको हम गिनेंगे कितने बॉक्स हैं यहां हमारे लंबाई में सिक्स बॉक्स हो गए हैं अब हम इस चोड़ाई में फोर बॉक्स यह हमारे वन टो तरी फोर फोर बॉक्स मना लेंगे चोड़ाई में हमने जैसे पहले बॉक्स मना था उसी तरीके से यह बॉक्स मना लेंगे और इसको हम फोल्ड करके इस नीचे वाले लाइन को भी स्केल से खेंच लेंगे और उसके बाद यह मार्क कर लेंगे नीचे वाले निशान और स्केल से मिलाके लाइन ने खेंच लेंगे अब इन लाइनों को हम सब लाइन को खीच लेंगे यह हमारी लैंट वाली लाइने पूरी हो चुकी हैं अब विड्थ वाली लाइनों के यह हम आपको यह निशान लगा लेंगे और बस सीधी सीधी लाइने इनको भी खीच लेंगे और यह हमारा डबल चेक्स तयार हैं घजन अवाली लाइने अब वाली लाम के वाली लेंगे अब इन चेक्स में हम नमबर डालेंगे जहां पर हमें काम करना है तो यह हमारे 20 चेक्स हैं जिन में हमें काम करना है इन नमबर वन में हम इस स्पेक्स को देख रहे हैं उसी स्पेस की बराबर यहां पर हम एक मार्क कर लेंगे यह चोटा सा मार्क गेर लिया अब नमबर एक बोक्स में हमें जो भी काम करना है वो कर लेंगे अब हमारा यह एक दो और यह तीन यह नीचे से देखो ऒह दम इस को हम नमबर फाइव कावन ये कर्व को नीच ले जाएंगे ये इसका हेड है और ये इसकी नेक के लाइन है इसको पूरा गर देंगे नंबर फाइव तक पहुच रही है नंबर बंद से अब एक ये कर्व है हमारा इसको हम मिला देंगे दूसरा भी ये मिला देंगे हम नंबर टू तक थोड़ा नीचे अब इसको एक राउंड वाला ले लेंगे नंबर सिक्स से नंबर ये इसका कर्व हो गया अब ये नंबर सिक्स में हमार कर लेंगे हम देख लेंगे कितना स्पेस है हमारा और इसको हम नीचे मिला देंगे इसके बाद ये एक मार्क कर लिया हमने नंबर फाइफ वाला और इस कर्व को मिला देंगे ये हमारा पंक वाला अब ये नंबर सिक्स से चैंटर में एक मार्क कर लेंगे और इस कर्व को मिला देंगे इसमें ध्यान देने वाली बात बस यही है कि किस बॉक्स में कहां पर मार्क करना है और ये नंबर टैन वाला मार्क करके इसको नीचे मिला देंगे ये हमाई लाइन जाला ज्यादा ही स्टेट होई है इसे हम थोड़ा करू देंगे हम इसका मार्क कर लिया हमने इसको पूरा कर देंगे और इसकी शेप भी सही करेंगे भी ये दूसरा पंक इसका नंबर सेवन में और नंबर ट्वेल में हाफ हाफ है और नंबर सेवन के अंदर टीन पंक बनेंगे ये यहां मिला देंगे और लास्ट वाला ये यहां मिला देंगे ये लाइनिंग लगा देंगे बीच वाली इसके बाद तोड़ा शेप देंगे ध्यान रखें ये एक हमारा रफ है अभी हम इसे फेर करेंगे नेक्स्ट इसे मिला देंगे अब इसकी चौच बनाएंगे ये एक फॉर्मूला है जिसको हम सीख के वॉल पे भी डिजाइन बना सकते हैं हम बड़े बड़े दिवारों के अपने दिवारों के उपर देखेंगे पेंटिंग वगेरा वह भी हम बना सकते हैं इसी ट्रिक से अब हम ये ट्वैल वाली और फिफ्टीन के नीचे तक पहुंचाएंगे इस लाइन को कि दूसरी लाइन ले लिए हमने ट्वैल हाफ की और एक नीचे से लेकर आएंगे अब हम ये लाइन और वह भी पॉर्टीन के ये हाफ तक पहुंचा देंगे अब ये थार्टीन के और सिक्स्टीन के बीच वाली लाइन लबा देंगे शेप थोड़ी सही कर लेंगे अब हम इसके शेफट ठीक करके इसके पैर बनाएंगे पैर ये इसके नमबर टैन वाले बोक्स में है इसके शेफ ठीक करेंगे और ये नमबर सेवन के नीच वाली लाइन तब इसके पैरों की उल्विया हैं तो हम इसको मिटा के में थोड़ा सा और उपर करेंगे और ये सके 11 के और 7 के बीच में 7 के नीचे और 11 के कोर्नर वाले साइड में इसके पैर बना देंगे इसके मार फट अफट हम इसकी डाली बना लेते हैं ये 13 के अंदर कर्व हैं और ये सीधा जाके 18 के कोर्नर पर रुख जाएगा दूसरा वाला टैन के अंदर से निकल कर 14 में आएगा और 14 के पीस के लाइन को डबल कर लेते हैं ये 14 में नीचे तक पहुचा देंगे इसका अब हम इनकी पत्या बनाएंगे ये 18 वाली ये पत्ती बना दी इसकी और ये 19 और 80 के बीच वाली और ये 19 वाली और ये भी 19 के अंदर ही है इसी तरीके से हमने 20 और 70 वाली पत्तियां भी बना ली हैं इसी तरीके से अब हम इसकी 7 और 8 नमबर वाली डाली को पूरा कर लेंगे इसको डार कर लेते हैं तो अचाएं इसको डार कर लेते हैं तो अचाएं और इसको नीचे गड़ देते हैं अब इसकी यहाँ बना देते हैं इसके बाद अब हम इसको एक दूसरी पेपर पर अच्छी तरीके से उतारेंगे हम इसके बाद मैंने इसको काट दिया है ताकि वीडियो ज्याद लम्मी ना हो और अब हम इसको इन पत्तियों को भी पूरा कपलेंगे इसी तरीके से जितने भी डिजाइन होंगे हम सभी को बड़ा और छोटा करने के लिए इस ग्राफ को छोटा लेंगे जैसे हमने उसको डबल लिया था तो इसको हम हाफ लेंगे अगर हम इसको आधा छोटा करना चाहते हैं और अगर इसको पच्छिस परसेंट चोटा करना चाहते हैं तो फॉर्थ ए फॉर्थ लेंगे अगर आप इसी से समझ गए हैं तो मुझे कमेंट में बताईए अगर नहीं समझे हैं तो मैं दूसरे किसी और डिजाइन को भी बढ़ा करके दिखाऊंगा मैं आपके इसी खाका मास्टर चैनल पर एम्परोडी आर्ट का पूरा कोर्स डालने वाला हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन को दबा लीजिए आप इस चैनल पर प्रोफेशनल तरीके से आर्ट वर्क हैंड एम्परोडरी वर्क फुल कोर्स सीखेंगे तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड्स को बताईए जिनने इनकी जरूरत हो और हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे बौर्डर कैसे बनाते हैं और उसका कोर्नर कैसे बनाते हैं यानि बोर्डर का कोना कैसे बनाते हैं आपको जो भी सीखना हो या जो भी आपकी क्वेरी हो उसको कमेंट बॉक्स में जरूर बनाए तो वीडियो यही पर खत्म होती है तब तक आप अपना खयाल रखें क्ता है